नमस्कार, मेरा नाम Dr Siddharth Sahai है। मैं एक सीनियर मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हूँ वेंकटेश्वर हॉस्पिटल द्वारका सेक्टर 18 में। मैं आज आपसे Head and Neck Cancer के बारे में कुछ बात करना चाहूँगा। Head and Neck Cancer हमारी कंट्री का one of the most common cancer है। अगर हम पुरुषों की बात करें तो उनमें ये सेकंड मोस्ट कॉमन कैंसर है। पूरे वर्ल्ड में Head and Neck Cancer के जितने भी पेशेंट होते हैं, इंडिया उसका 30% कंट्रीब्यूट करता है। हर साल करीब करीब 2 लाख पेशेंट्स को Head and Neck Cancer होता है, जिसके अंदर 40% सिर्फ ओरल कैविटी में होता है। इनके जो मेन कारण होते हैं वो होता है तंबाकू, जो इंक्लूड करता है सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू चबाना, पान खाना। दूसरा कारण है अल्कोहल यानी शराब का सेवन करना। तीसरा कारण है एच पी वी इन्फेक्शन, जो एक वायरल इन्फेक्शन होता है। और चौथा कारण है पुअर ओरल हाइजीन, मतलब मुंह की साफ़ सफाई का ढंग से ध्यान ना रखना। जो Head and Neck Cancer होता है, इसका इम्पॉर्टेंट पार्ट ये होता है कि ये बहुत ही आसानी से पता लग जाता है और पेशेंट की अवेयरनेस के ऊपर बहुत कुछ डिसाइड होता है, खासकर उन पेश-, उन लोगों में जो कि तंबाकू या शराब का सेवन करते हैं। ओरल कैंसर के अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट जो सिम्टम्स होता है वो होता है मुंह के अंदर एक छाला होना, जो कि कॉमन दवाइयों से ठीक नहीं होता है। तो हम सबको यही परामर्श देते हैं कि सबसे पहले तो अगर आप तंबाकू, अल्कोहल का सेवन करते हैं तो इनका सेवन ना करें या धीरे-धीरे छोड़ने की कोशिश करें। फिर भी अगर इनका सेवन करते हुए अगर आपको कोई तकलीफ़ होती है, जैसे ऐसा कोई अल्सर या जिस फिर ऐसा कोई घाव हो जाता है जो ठीक नहीं होता, तो आप प्लीज़ अपने डॉक्टर के पास जाइए। वो डॉक्टर उसको इवेल्युएट करेगा, उसकी बायोप्सी करेगा और अगर कैंसर निकलता है तो इसका सही ढंग से इलाज होना संभव है। इससे घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यही है कि हम टाइम पर अपने डॉक्टर से परामर्श करें और उससे भी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हम जितना भी दूर हो सके तंबाकू और अल्कोहल से उतना दूर होना चाहिए। थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट कारण होता है एच पी वी इन्फेक्शन। ये यूजुअली यंग लोगों में देखा जाता है because of the increase sexual activity, उसकी वजह से होता है। एच पी वी इन्फेक्शन से भी जो ओरल कैंसर है या ओरल फेरेंजियल, मतलब कि मुंह के पिछले, पिछले पार्ट का कैंसर होने की, आ, आ, संभावना ज़्यादा होती है। और इसकी वजह, इसका इलाज भी, पर इलाज में कोई डिफरेंस नहीं होता है, इसका इलाज भी वैसे ही होता है। अब हम इलाज की कुछ पद्धति के बारे में बात करते हैं। इलाज की पद्धति में तीन चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट होती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है सर्जरी, फिर रेडिएशन और फिर कीमोथेरेपी। बट इलाज शुरू करने से पहले हमें पेशेंट का एम आर आई स्कैन करना होता है, पेट स्कैन करना होता है और जैसे भी स्टेजिंग होती है उसके हिसाब से हम पहले सर्जरी करते हैं। जितना अर्ली स्टेज होगा उतनी हम, अ, अच्छे से सर्जरी कर पाएंगे। सर्जरी के बाद जो सर्जिकल रिपोर्ट होती है उसके हिसाब से हम उस पेशेंट को रेडिएशन या फिर कीमोथेरेपी एडवाइस करते हैं। ये मुंह के अगले पार्ट वा-, वाले कैंसर्स के लिए होता है, जबकि मुंह के पिछले पार्ट वाले कैंसर में हम यूजुअली सर्जरी पॉसिबल नहीं होती है तो हम उसका इलाज रेडिएशन और कीमो के साथ करते हैं। और जब अगर इलाज सही टाइम पे होता है और अर्ली स्टेज पे डिटेक्ट होता है तो करीब करीब साठ सत्तर पेशेंट ठीक होने के चांसेस होते हैं। हम बार बार पेशेंट्स को यही और यही परामर्श देते हैं कि प्लीज़ आप तंबाकू और अल्कोहल से दूर रहें और जब भी ज़रूरत, जब भी कोई प्रॉब्लम होती है तो जल्दी से जल्दी अपने डॉक्टर से परामर्श करें और टाइम पे ही अपनी इन्वेस्टिगेशन और इलाज कराएँ। लोग आजकल बहुत डरते हैं कि कीमो से ये प्रॉब्लम होती है, कीमो से वो प्रॉब्लम होती है, लेकिन कीमो जो भी होती है, जो भी साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं वो सिर्फ शॉर्ट टर्म होते हैं और एक टाइम के बाद कोई साइड इफ़ेक्ट बॉडी में नहीं रहता। ना तो किसी के बाल परमानेंटली जाते हैं, ना ही किसी की कोई परमानेंट डिसेबिलिटी होती है। ये सब साइड इफ़ेक्ट शॉर्ट टर्म्स होते हैं और इन लॉन्ग टर्म में हमें पेशेंट की ज़िंदगी बचाने के लिए ये सब करना होता है। रेडिएशन के भी कुछ शॉर्ट टर्म साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे स्किन का जलना, मुंह का टेस्ट चला जाना, खाने की इच्छा का नहीं, पर धीरे धीरे टाइम के साथ ये सारी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। साथ ही साथ हम पेशेंट को ये भी परामर्श देते हैं कि आप फिर तंबाकू और अल्कोहल का, शराब का सेवन दोबारा स्टार्ट ना करें और डाइट के अंदर फल, फ्रूट और सैलेड्स का जितना सेवन अत्यधिक हो सके करना चाहिए और साथ में हमें आइडियल बॉडी वेट भी मेंटेन करना चाहिए। धन्यवाद।